Audio Jungle.
दोस्तों नमस्कार, INBCN NEWS की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि खास मुलाकात इस कार्यक्रम में हम हमेशा हमारे स्टूडियो में एक ऐसी पर्सनालिटी, ऐसी शख्सियतों को आमंत्रित करते हैं जिन्होंने न केवल हमारे महाराष्ट्र का बल्कि देश विदेश में भी हमारे देश का नाम रोशन किया है। और इसे श्रृंखला में आज हमने अपने स्टूडियो में खास तौर पर एक ऐसे तीन ब्यूटी पेजेंट से रिलेटेड शख्सियतों को आमंत्रित किया है जिन्होंने अपने अपने फील्ड में महारत हासिल की है। आज हमारे साथ मैं सबसे पहले आपका परिचय करा दूं कि हमारे पास स्टूडियो में उपस्थित हुई हैं director of Mrs India INC की मोहिनी शर्मा। मैम, सबसे पहले तो आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, मैं इसके साथ ही आपको बता दूं कि आज मिसेज यूनिवर्स थर्ड रनर अप का खिताब अपने नाम करने वाली, मिसेस आर्टिस्टिक कॉस्ट्यूम अवार्ड का नाम अपने नाम दर्ज कराने वाली, साथ ही ब्रिलियंस अवार्ड से पूरे देश का नाम रोशन करने वाली मिसेस जोया सिराज शेख हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं। मैम, आपका भी हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है। इसके अलावा जो थर्ड गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं वो एक ऐसी पर्सनालिटी है जिसके बिना शायद हम सब जो हैं वो अधूरे हैं, यानी कि आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं international celebrity makeup artist Megha Kapoor. Mohini ma'am, सबसे पहला सवाल मेरा आपसे रहेगा, क्योंकि आप, अ, मिसेस इंडिया आईएनसी रह चुकी हैं, डायरेक्टर हैं आप, तो बहुत सारे आपके पास जो हैं, अ, इन सब चीज़ों का नॉलेज है। और अभी हाल ही में अगर मैं बात करूं तो मिसेस यूनिवर्स थर्ड रनर अप का खिताब जो है वो आपने अपने नाम किया है, तो कैसा अनुभव रहा है आपका?
इंटरनेशनल पैजेंट में जाना और भारत का प्रतिनिधित्व करना वो ही अपने में बहुत बड़ी गौरव की बात होती है। और भारत को रिप्रेजेंट करते हुए अगर हम कोई जीत हासिल करके आते हैं, भारत का नाम रोशन करके आते हैं, तो इससे बड़ी बात हमारे लिए और कोई नहीं हो सकती है। इसे इसलिए हम हमारे भारत में कुछ चुनिंदा पर्सनालिटीज़ को भारत रत्न बोलते हैं। तो मैं यही कहूँगी कि अगर थर्ड रनर अप का हमने पोजीशन यहाँ पर जीता है तो वो डेफिनेटली पूरा क्रेडिट जोया की मेहनत को जाता है, हमारे अब तक के, मेरे अब तक के तजुर्बे को जाता है, क्योंकि इतने सालों से जो इंटरनेशनल पैजेंट इंडस्ट्री में मैंने तजुर्बा हासिल किया है उसके बेसिस पे हमने जो जोया को ट्रेनिंग दी है, उस ट्रेनिंग के बेसिस पे जोया ने अपना उमदा परफॉर्मेंस दिया है और ये पोजीशन हासिल की है। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। इंडिया ने पहली बार ये वाली पोजीशन हासिल की है, तो ये अपने में बहुत बड़ी गौरव की बात है।
मैम, मैं पूछना चाहूँगी कि जो कि हम सभी जानते हैं कि मोस्ट आर्टिस्टिक कॉस्ट्यूम अवार्ड का जो हमें अवार्ड मिला है हमारे इंडिया को, आई थिंक फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है जब इस तरह का कॉस्ट्यूम अवार्ड मिला है, तो इसकी प्रिपरेशन आपने कैसे की और ये जो कंसेप्ट था आपके दिमाग में कैसे आया?
तो जब मैंने जोया को पहली बार देखा, मुझे एक बात तो पता थी कि ये किसी भी कॉस्ट्यूम को बहुत अच्छी तरीके से कैरी कर सकती है और हमें कॉस्ट्यूम से एक मैसेज देना होता है उस प्लेटफॉर्म पे। हमें नाम के लिए कुछ भी पहन के नेशनल कॉस्ट्यूम राउंड पे एक राउंड नहीं मार के आ सकते हैं। तो जब मैंने जोया को देखा, जोया की पर्सनालिटी को देखा, उसकी मनोवृत्ति को समझा, मैं इतना तो समझ गई कि ये एक बहुत पावरफुल पर्सनालिटी है और इसके लिए एक बहुत पावरफुल कॉस्ट्यूम बनाना चाहिए। एगी जास्मिन जो बहुत नामी कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर है इंडोनेशिया के, उनसे हमने कांटेक्ट किया और काफ़ी सारे डिज़ाइंस हम लोगों ने निकाले, काफ़ी चीज़ें हमने रिजेक्ट की, काफ़ी कुछ हमने सिलेक्ट किया और फाइनली हमने एक मैन हॉर्स बोलो या वुमेन हॉर्स बोलो, उसका कॉस्ट्यूम हमने रेडी किया। ये कॉस्ट्यूम के पीछे हमारा मैसेज ये था कि जो महिला है, भारत की जो महिला है, उसमें जितनी फीमेल एनर्जी है उतनी ही मेल एनर्जी है। भारत की महिला एक बैलेंस अपने में लेकर चलती है। जितना उसमें पावर है, जितना उसमें स्ट्रेंथ है, उतनी ही उसमें कोमलता है, उतना ही उसमें ग्रेस है। तो ये मैसेज हम लेकर गए थे मिसेज यूनिवर्स के स्टेज पे और ये मैसेज मिसेज यूनिवर्स के जजेस काफ़ी अच्छी तरीके से समझे हैं, कमेटी बहुत अच्छी तरीके से समझी है। बड़ी बात तो नहीं कहूँगी, पर एक तरफा विनर थी हमारी जोया नेशनल कॉस्ट्यूम के राउंड पे। तो हाँ, हमारी मेहनत सफल हुई। वो कॉस्ट्यूम को कैरी करना, 25 किलो का कॉस्ट्यूम था, वो कॉस्ट्यूम को कैरी करना ईजी नहीं है। इसके लिए मैंने यही कहा था कि जब मैंने पहली बार जोया को देखा, उसी समय मुझे समझ गया था कि जोया वो पर्सनालिटी है कि वो कॉस्ट्यूम को कैरी कर सकती है और उसे बहुत खूबसूरती से रिप्रेजेंट भी कर सकती है और कहीं पे भी हमने कोई कमी नहीं छोड़ी।
जोया मैम, मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि जैसे इन्होंने कहा कि 25 किलो का जो वो था कॉस्ट्यूम, तो इसको कैरी करने में आपको किस प्रकार की दिक्कतें आई?
देखो, जब मोहिनी मैम ने मुझसे बोला था कि जोया आपके लिए मैंने बहुत अच्छा एक कॉस्ट्यूम डिज़ाइन किया है, तो मेरे मन में बहुत ख्यालात आ रहे थे कि बहुत क्वेश्चंस आ रहे थे कि एक्चुअली कॉस्ट्यूम कैसा होगा, क्योंकि मोहिनी मैम ने इसके पहले भी दो कॉस्ट्यूम अपने देश के लिए जीत कर लाई है।
तो मुझे ऐसा लगा मिसेस वर्ल्ड के पेजेंट से ही उन्होंने दो कॉस्ट्यूम जीत कर लाए हैं।
क्या बात
हाँ तो ये बहुत बड़ी बात है। तो मुझे लगा ये जो भी बनाएँगी मेरे लिए बहुत खूबसूरत बनाएँगी, इतना इनके ऊपर मुझे ट्रस्ट था। जब इन्होंने मुझे फ़र्स्ट टाइम जैसे मेरा वो कॉस्ट्यूम आया, हम लोग रिहर्सल कर रहे थे तो वहाँ पे मैंने जैसे कॉस्ट्यूम देखा तो सबसे पहले था, बाप रे, ये तो इतना बड़ा है, इसको मैं कैसे कैरी करूँगी? <laughs> तो मोहिनी मैम ने बोला, जोया, मुझे पता है यू कैन डू इट आप ही कर सकती हो उसको। तो मैंने कहा, ठीक है। फिर हम लोगों ने स्टेप बाय स्टेप सारे ड्रेसेस मतलब मैंने पहले ड्रेस को पहना, उसके बाद में फिर हेड उसके बाद फिर उसका जो नेक पीस था पीछे हॉर्स था तो उसको कैरी करना इतना आसान नहीं था। मैं अगर मैं ये कॉस्ट्यूम अगर जीत कर लाई हूँ तो उसके कुछ निशान भी मैंने अपने शरीर पर छोड़े हैं। तो मुझे बहुत प्राउड हुआ जब मैंने वो ड्रेस को पहना और जब मैं रैम्प पे उतरी। मुझे बहुत अच्छा लगा जब आ, मैं स्टेज पे खड़ी थी तो एक मोमेंट ऐसा भी आया कि थोड़ा मुझे ऐसा लग रहा था कि मुझे डिजीनेस लग रहा था कि मुझे थोड़ा कहीं चक्कर तो नहीं आ जाएगा क्योंकि ऐसा हो रहा था कि खाने पीने पे कोई ध्यान ही नहीं था। जब हम लोग जिस दिन हम लोगों का नेशनल कॉस्ट्यूम का राउंड था उस दिन खाने पीने पे बिल्कुल ध्यान नहीं था। तो मुझे ऐसा एक एक पॉइंट पे ऐसा लग रहा था कहीं जोया चक्कर आके तो नहीं गिर जाओगी। तो मोहिनी मैम वहाँ पे खड़े थे उन्होंने मुझे बोला जोया आर यू ओके मैंने कहा हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उन्होंने मुझे वहाँ हिम्मत दी मुझे लगा कि नहीं इसको मैं कैरी कर सकती हूँ। और कैरी करना तो मेरे लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी उसको मैंने बहुत अच्छे से कैरी किया बहुत देर तक उसका वेट संभाल रखा। बट एक मोमेंट ऐसा आता है जहाँ पे आपको ऐसा लगता है कि कहीं ये आपको मतलब कहीं आपको तकलीफ़ तो नहीं दे रहा है बट मेरे हॉर्स ने मुझे बहुत हिम्मत दिया और वो मेरे साथ में बहुत अच्छे से ऐसा बोल सकते उसमें जान तो नहीं थी लेकिन उसने मुझे उसी बहुत अच्छे से संभाला उसने मुझे बहुत अच्छे से लेकर गया और मुझे एक डर था कि कहीं ये ऐसे बेंड ना हो जाए मुझे वो वो भी डर था। बट बहुत अच्छे से मैंने उसको कैरी किया बहुत अच्छे से उसको मैंने रिप्रेजेंट किया। किया।
जोया मैम हॉर्स को चुनने का रीजन क्या था? मतलब और भी ऑप्शन थे आपके पास बट स्टिल आपने हॉर्स का जो सेगमेंट है वो चूज़ किया तो वो क्यों?
एक्चुअली हॉर्स का एज तो ऐसा कुछ ये नहीं था लेकिन आप जैसे जानते हैं सिराज सर को हॉर्स बहुत पसंद है वो अपने गले में भी हॉर्स पहनना पसंद करते हैं।
हाँ हाँ।
तो जब हम लोगों को पता चला तो मिस्टर शेख को ये लगा सिराज जी को ये लगा कि यार ये तो बेहतरीन चीज़ है घोड़ा दौड़ने वाला है <laughs> और वो घोड़ा दौड़ा।
घोड़ा दौड़ने वाला है। क्या बात।
डेफिनेटली
जोया मैम ये तो हम सब जानते हैं कि आपने अभी मिसेज यूनिवर्स का जो रनर थर्ड रनर अप का खिताब अपने नाम किया है। मैं बहुत सारे लोग हैं जो ये जानना चाहते हैं कि क्या यहाँ तक पहुँचने के लिए कोई शॉर्टकट तरीका होता है?
देखिए अगर शॉर्टकट तरीका होता तो मुझे ऐसा लगता मैं विनर बनकर आती थी।
बिल्कुल।
बट देखिए ये इंडस्ट्री इतनी बड़ी है कि यहाँ पे शॉर्टकट तरीका अपनाना बिकॉज़ इंटरनेशनल लेवल पे आप अगर जा रहे हो इंटरनेशनल लेवल पे अगर आप परफॉर्मेंस कर रहे हो तो और भी देशों के लोग हैं।
और हर इंसान अपने आप में कामयाब है। हर इंसान अगर इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे अगर कोई खड़ा है, हर कंट्री के लोग अगर अपने देश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो उनमें कुछ ना कुछ खासियत होगी, तभी जाकर वो इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर, मिसेज यूनिवर्स के प्लेटफॉर्म पर अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अपने देश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो हर किसी में अपनी अपनी एक, एक न एक खूबी है। अगर कोई शॉर्टकट तरीका अगर मुझे अपनाना होता तो बेशक मैं आज विनर बनकर यहाँ पर आती थी, मैं थर्ड रनर अप की पोजीशन लेकर नहीं आती। बट इसमें भी मेरे लिए प्राउड की बात है कि मैं अकेली इंडियन हूँ, शायद ये मोहिनी मैम आपको बहुत अच्छे से बता पाएगी, मैं अकेली इंडियन हूँ जो चार टाइटल को लेकर, 106 लोगों में से चार टाइटल को लेकर मैं जोया शेख अपने देश को इतने सारे टाइटल से नवाजा है।
बिल्कुल, ये बहुत बड़ी बात है कि एक नहीं, दो नहीं, बल्कि चार अवार्ड जोया शेख ने अपने नाम किया है। मोहिनी मैम, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि कैसा, कितना बड़ा मुश्किल होता है कि एक आ, मतलब दूसरे देश में जाके अपने इंडियंस को आप बैलेंस करती हैं?
ये तो जब हम पैजेंट में होते हैं ना तो करो या मरो वाली स्थिति आ जाती है, क्योंकि आप इतने महीनों से, इतने महीनों से मेहनत कर रहे हो, शॉर्टकट तो भूल जाओ बाबा, शॉर्ट टाइम भी नहीं मिलता है खाना खाने को। तो आप इतने महीनों से मेहनत कर रहे हो और इतनी हिम्मत जुटा के आप वहाँ तक पहुँचे हो। एक पराये देश में जाना, अपने देश में किसी कंपटीशन का हिस्सा बनना बहुत अलग कहानी है, पर एक दूसरे देश में जाना, वहाँ के क्लाइमेट से जूझना, वहाँ के खाने से एडजस्ट करना, वहाँ के स्लीपिंग पैटर्न, क्योंकि टाइमिंग डिफरेंस इतना होता है, तो वो सारे स्ट्रगल तो नोटिस की ही नहीं जाती है। वो एक अलग स्ट्रगल होती है जो एक डेलीगेट अपने में ही जूझती रहती है। फिर उसके अलावा जैसे जोया ने कहा कि खाना खाने को भी टाइम नहीं होता है, क्योंकि हमारा ध्यान ही नहीं रहता है, हम इतने खो जाते हैं कंपटीशन में। उन सब कठिनाइयों को पार करते हुए एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार टाइटल हासिल करना मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। शायद हर कोई इसका वैल्यू कुछ समझ पाए, कुछ ना समझ पाए, बट मैं बहुत करीब से है ना एक डेलीगेट की जर्नी देखती हूँ, वो किस किस परिस्थितियों से निकली है, क्योंकि इंडिया से, इंडिया की सोसाइटी से भी निकलना, इंडिया का ही हम नाम रोशन करते हैं, पर फिर भी कभी-कभी इंडिया की सोसाइटी में से भी निकलना बहुत मुश्किल होता है। इंडिया की सोसाइटी इस तरीके से कंडीशन है कि पहले चार सवाल पूछेगी फिर शाबाशी देगी, तो वो चार सवाल के जो जवाब देने रहते हैं ना, उसी में ही हम आधे हो जाते हैं। पर ठीक है, हिम्मत होती है, ऊपर वाले का साथ होता है, हमारा हौसला होता है जो हमें वहाँ तक ले जाता है, और जो नारी शक्ति होती है उसे तो कोई हरा नहीं सकता। तो बस यही सारी प्रेरणा के साथ, ये इतनी हिम्मत के साथ हम वहाँ तक गए और हमने इतना अच्छा परफॉर्मेंस दिया। एज अ टीम बोलो, मेघा जी भी यहाँ पर बैठी है, उनका एक अपना बहुत बड़ा रोल रहा है, क्योंकि एक अकेले इंसान से नहीं होता भाई, पूरा गांव लगता है, और तभी जाके चार टाइटल, चार टाइटल जो हम राग नाप रहे हैं चार टाइटल के, तो उसके पीछे काफ़ी हाथ रहे हैं, काफ़ी लोगों के हाथ रहे हैं, सबने अपना अपना एक रोल निभाया है और तब जाके बहुत बढ़िया सी सुंदर सी पिक्चर दिखी है मिसेज यूनिवर्स के स्टेज पे और वो पिक्चर को हमारी अवार्ड मिला है।
दर्शकों, जैसा कि आपको पता है कि सभी का अपना जो है वो अलग-अलग रोल है और सभी ने अपना जो रोल है वो बखूबी निभाया और यही वजह है कि एक नहीं बल्कि चार-चार अवार्ड जो है वो हमारे नाम हुआ है। आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में celebrity makeup artist Megha Kapoor भी उपस्थित हैं। मेघा मैम, मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि इंडियन स्किन और फॉरेनर स्किन जो है वो उनका टोन है वो अलग-अलग टाइप का होता है, तो किस तरह से आपने एडजस्ट किया इनका स्किन? मतलब आपको ऐसा कुछ फील नहीं हुआ कि यार ये लोगों की तो बॉडी ही पूरी वाइट है और हम इंडियंस लोगों की स्किन थोड़ा सा स्किन थोड़ा सा
मैं सॉरी मैं यहाँ पर मेघा जी के बोलने से पहले बोलूँगी, सबसे बड़ा जो डिफिकल्टी मेघा जी के लिए आया था कि वहाँ का जो क्लाइमेट था, वो क्लाइमेट में इमीडिएटली जोया की स्किन ने रिएक्शन देने स्टार्ट किए थे, क्योंकि ये बहुत नॉर्मल है और ये हर डेलीगेट के साथ होता है।
एग्जैक्टली
एक नॉर्मल स्किन पे मेकअप करना और फिर एक क्लाइमेटिक कंडीशन के अंडर, क्योंकि वहाँ पे कंटिन्यूसली स्नो गिर रही थी, स्नो एक मिनट के लिए बंद नहीं हुई है, उसमें मेघा जी ने जो काम करके बताना, आगे आप बोलिए।
सबसे पहले तो मैं मोहिनी जी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूँगी कि इन्होंने मुझ पर ट्रस्ट किया, क्योंकि एज अ अगर आर्टिस्ट करके आप किसी को इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए लेके जा रहे हैं तो ये अपने आप में बहुत बड़ा रिस्क लेना है।
एग्जैक्टली
और ये इतनी आसान बात नहीं है। जो जोया जी ने विश्वास किया कि नहीं, वो बोली मेघा दी आप कर सकते हो, यू कैन डू इट. और मोहिनी जी का विश्वास, क्योंकि बोलते हैं ना, एक स्त्री होती है जो हाथ खींचती है और एक होती है जो पाँव खींचती है। तो मुझे ऐसे लगता है ये दोनों स्त्रियां ऐसी हैं जो मेरा हाथ खींचने वाली है और उन्होंने मुझे ऊपर ला के खड़ा कर दिया कि मेघा आप कर सकती हो। तो जब शुरुआत आपकी हुई नेशनल कॉस्ट्यूम से, वाकई वो जो नेशनल कॉस्ट्यूम था इतना आसान नहीं था उसको वेयर करना। 25 किलो, 25 के जी इज नॉट अ छोटा वेट, बहुत बड़ा अपने आप में वजन है। और जब मैंने वो कॉस्ट्यूम देखा ना, मैं आपको क्या बताऊं, इतनी खुशी हुई मेरे अंदर, क्योंकि वो मेरी माइथोलॉजी का एक हिस्सा था। जो मैं माइथोलॉजी मेकअप देती हूँ, शेर वाले और जगदम्बा, महाकाली, रुद्र अवतार, मतंगी, माँ यल्लम्मा, बहुत सारे मेरे टाइमलाइन में आप चेक कीजिएगा माइथोलॉजी मेकअप। तो वो देख के मुझे हॉर्स देख के इतनी खुशी हुई कि मैंने कहा हाँ यार मेरा अब मजा आ गया, अब मेकअप देने में मजा आएगा। क्योंकि जब टास्क होता है ना एक आर्टिस्ट के सामने, जो वो मुझे दिख रहा था, वो चीज़ मुझे शो हो रही थी, मैंने कहा हाँ अब मेघा मजा है। क्योंकि देखो नॉर्मल ड्रेस पे मेकअप देना मोहिनी जी, और जो टास्क वाला जो आपने नेशनल कॉस्ट्यूम चूज किया था <laughs> उस पे काम देने में मुझे तहे दिल से मजा आया। और बोलूंगी कि हमेशा ऐसा अगर टास्क हो तो जरूर मुझे चूज कीजिएगा।
<laughs> आपने काम ही ऐसा किया है कि बाय डिफॉल्ट हमें मेघा जी को ही सिलेक्ट करना पड़ेगा ऐसे नेशनल कॉस्ट्यूम के लिए।
क्या बात है। इस जीत के पीछे तीनों का कॉम्बिनेशन शायद दिख रहा है।
हर कोई एक दूसरे के बिना जो है वो अधूरा है।
मैंने इसीलिए तो कहा हाँ अधूरा है। क्योंकि मैंने कहा ना एक हाथ खींचती है किसकी पाँव खींचने वालों में से होती है। अब आपने कहा कि टोन स्किन का तो वो मोहिनी जी ने शॉर्ट लैंग्वेज में उनकी क्लियर कर दिया कि बहुत बड़ा टास्क था।
यस
वाकई ये चीज़ हमारे साथ हुई क्योंकि वहाँ यहाँ का समय और वहाँ के समय में ज़मीन आसमान का फ़र्क था।
क्लाइमेट का भी बहुत बड़ा फ़र्क
हाँ क्लाइमेट कंटिन्यू स्नोफॉल हो रहा था और जब कंटिन्यू स्नोफॉल होता है ना तो कहीं ना कहीं स्किन ड्राई होना शुरू हो जाती है।
हम्म हम्म।
और उस ड्राई स्किन में फिर ये लोग बाहर शॉपिंग करने, कभी इनका कुछ प्रोग्राम होता था बाहर जाना है तो इनका निकलना भी ज़रूरी था। और फिर वो क्लाइमेट से रूम वाले क्लाइमेट में आके उस स्किन पे वर्क देना और इंडियन स्किन सबसे टास्क वाला स्किन। इंडियन स्किन अपने आप में इतनी खूबसूरत है, पर जो ये वन हंड्रेड समथिंग कंट्री खड़ी थी मेरे सामने, क्योंकि मैंने कहा ना ये एक सौ समथिंग कंट्री लोगों की फाइट नहीं थी, एक सौ समथिंग कंट्री की लड़ाई थी, क्योंकि हर कोई जीतने आया था।
वन ज़ीरो सिक्स
हर कोई लेडी अपने आप में सुंदर थी, ब्यूटीफुल, सब अप्सरा कहने तो चिन्ह कड़ी, एकदम कांच की गुड़िया।
बिल्कुल।
हम्म।
तो मैंने कहा ठीक है, इससे ज़्यादा किस्मत आजमाने का मौका शायद मुझे मेरा कभी नहीं मिलेगा। और सत्ताईस साल का जो अनुभव था मैंने पूरा उसमें डाल दिया।
क्या
और वाकई मैं प्राउड फील करती हूँ और करती रहूँगी कि मैं हिंदुस्तान से थी।
क्या
मुझे हिंदुस्तान की तरफ़ से ले जाया गया और हिंदुस्तान अपना झंडा लहरा के आया।
क्या बात।
So I am proud of you, I am Indian, मैं हिंदुस्तान से हूँ और मैं इंडिया की बेटी हूँ।
क्या
मुझे अपने इस वर्क पे जो मैंने बिज़नेस, जो मैंने काम किया है, जो मैं ब्यूटिशियन की पोस्ट पे हूँ, मेकअप आर्टिस्ट की, मेरी रूह को बहुत सुकून आया कि मेगा तेरा मेकअप आर्टिस्ट बनना सक्सेस हो गया, क्योंकि इतने बड़े प्लेटफॉर्म तक पहुँचना इतना आसान नहीं है। पैंतालीस साल के बाद अगर हिंदुस्तान ने थर्ड रैंक को अपने झोली में लिया है तो ये अपने आप में गौरव की बात है। मैं तो बोल रही हूँ जश्न होना चाहिए और इतना बड़ा होना चाहिए कि आगे की पीढ़ियाँ सीखें।
हम्म।
मैंने पहले भी कहा था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, क्या पता कौन दूसरी बेटी जो, जोया जैसी पैदा हो जाए हिंदुस्तान के लिए, क्योंकि जैसे इन्होंने कहा भारत रत्न बहुत कम होते हैं, इट्स ट्रू, इसलिए तो भारत रत्न का अवार्ड दिया जाता है,
हम्म।
बिल्कुल।
भारत का नाम दिया जाता है।
हम्म।
सितारे बहुत कम होते हैं, ज़मीन पे उनको लाना इतना आसान नहीं होता है। तो बस उसमें से एक सितारा हमारा आपके सामने ज़मीन पे बैठा है आपके सामने, सो कद्र कीजिए हिंदुस्तान की नारी की।
जगमगा रहा है। Thank you. बिल्कुल बिल्कुल। मोहिनी मैम, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आप न्यू ट्रेंड को कैसे फॉलो करती हैं?
क्या होता है न्यू ट्रेंड? हम सब बोलते हैं वुमेन पावरफुल होनी चाहिए, वुमेन एम्पावर्ड होनी चाहिए, भारत की औरत घर से बाहर निकल रही है, अपने हाथ हर फ़ील्ड में ट्राई कर रही है।
यस
आप जो एरिया देखो, जो इंडस्ट्री देखो, आपको एक वुमेन दिखेगी, या तो वो लीड कर रही है या तो फिर वहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन संभाल रही है। ये जो ट्रेंड है ये वुमेन ने स्टार्ट किया है। नया ट्रेंड वो होता है जो कोई स्टार्ट करता है। ट्रेंड क्या होता है, किसी ने पहली बार पहना, फिर सबने पहना और वो ट्रेंड बन गया।
बिल्कुल।
तो बस न्यू ट्रेंड मेरे क्षेत्र में या मेरी समझ में ये है कि जब वुमेन या औरत या महिला किसी न्यू इंडस्ट्री में घुसती है, न्यू फील्ड में घुसती है, पहली पायलट याद है, पहली प्रधानमंत्री याद है, तो वैसे ही उसके पीछे जो दूसरी लड़कियाँ होती हैं उनको इंस्पिरेशन मिलता है, उनको विश्वास आता है। आज जोया को देख के दूसरी महिलाओं को विश्वास आ रहा है कि अगर जोया कर सकती है तो मैं भी कर सकती हूँ। ये क्या है? ये ट्रेंड है। ये जोया ने एक नया ट्रेंड स्टार्ट किया है। वो कईयों के हाथ खींचेगी, कईयों को रास्ता दिखाएगी। तो यही न्यू ट्रेंड है। और ब्यूटी पैजेंट में जो लड़कियाँ अपना नाम रोशन कर रही हैं, जो लड़कियाँ भारत का नाम रोशन कर रही हैं, वो एक नया ट्रेंड सेट कर रही हैं।
दोस्तों, INBCN की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज हमारे साथ हमने स्टूडियो में खास तौर पर आमंत्रित किया है मिसेज यूनिवर्स थर्ड रनर अप जोया सिराज शेख, साथ ही director of Mrs India INC Mohini Sharma और साथ ही international makeup celebrity artist Megha Kapoor MSR को। मोहिनी जी, मैं आपसे सवाल करना चाहूंगी कि आप जिस इंडस्ट्री में आज वर्क कर रही हैं, तो ऐसा कब आपको लगा कि आप जो वर्क कर रही हैं वो सही है? बिकॉज हमारा जो इंडियन कल्चर है वो आज भी विदेशी सभ्यता को कहीं ना कहीं एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है। आपको कब ऐसा लगा कि मतलब बहुत एक जो होते ना यादगार पल, आपकी लाइफ का यादगार पल का, कैसा रहा?
तो विदेशी सभ्यता की तो यहाँ बात ही नहीं आती, क्योंकि अगर हमारे भारत से कोई महिला जाके भारत का झंडा वहाँ पे लहरा रही है तो यहाँ पे विदेशी सभ्यता तो कहीं है नहीं, पहली बात। दूसरी बात, अगर आप मुझसे पूछे कि मुझे कब संतुष्टि मिली, बोलते ना आत, आत्म तृप्ति, जब आपकी आत्मा को तृप्ति मिलती है। ठीक है, मैं मानती हूँ मिसेस वर्ल्ड का हमने क्राउन जीता, मिसेज यूनिवर्स का हमने क्राउन जीता, उसकी खुशी अलग होती है। पर जब एक महिला एक ऐसे शहर से आती है जिसने ज़्यादा दुनिया ना देखी हो। वो आती है, वो ब्यूटी पैजेंट में पार्टिसिपेट करती है। फॉर एग्जाम्पल वो मिसेस इंडिया आईएनसी में पार्टिसिपेट करती है। अब ब्यूटी पैजेंट क्या है? लोगों को लगता है कि हाँ चार कदम रैंप वॉक पे चल लिए और माइक पे दो लाइन बोल ली और आप ब्यूटी पैजेंट के क्वीन बन गए। नहीं नहीं नहीं। ब्यूटी पैजेंट के लिए कम से कम छः से आठ महीना आपको खुद के खुद की मनोवृत्ति पे, खुद के बोलने के सलीके पे, खुद के बैठने, उठने, चलने, आप एक बूढ़े आदमी से कैसे बात कर रहे हो, आप एक जवान बच्चे से कैसे बात कर रहे हो, अगर आप किसी रूम से निकल गए तो पीछे से आपकी लोग कितनी तारीफ कर रहे हैं। ये एक ब्यूटी पैजेंट के कंटेस्टेंट की खूबियां हैं और अगर आप में वो खूबी है तो इसका मतलब आप एक ब्यूटी पैजेंट के पार्टिसिपेंट बन सकते हो। मुझे लगता है कि ये खूबी हर एक महिला में होती है, वो कभी-कभी अंदर से निकाल नहीं पाती है। Ramp walk is 5% of beauty pageant, communication is 25% of beauty pageant, your presentation, आप कितने अच्छे कपड़े पहन रहे हो। अभी आप अगर आप मेरा कपड़ा पहनोगे, ये पूरा ढका हुआ है, ये गले से पूरा ढका हुआ, मैं उतनी ही ग्रेसफुल लग रही हूँ, मैं कितनी सुंदर लग रही हूँ अपने आप में। वैसे ही जोया भी बहुत सुंदर लग रही है। तो ये होती हैं ब्यूटी पैजेंट की क्वींस और ऐसे ही प्रेजेंटर्स की हमें ज़रूरत है। ऐसी ही लड़कियां भारत का नाम रोशन करती हैं और वो क्राउन लाती हैं इंडिया में। तो ये आसान नहीं है। काश ये फैशन शो जितना आसान रहता कि शॉर्ट्स पहन लिया और वॉक कर लिया और जीत गए, because we are set to be the ambassadors of India. हम मॉडल्स नहीं हैं। ब्यूटी पैजेंट की जो डेलीगेट्स होती हैं ना, वो मॉडल नहीं होती, क्योंकि मॉडल को तो चार दिन में ट्रेन किया जाता है, तो इसमें आठ महीने या चार महीने नहीं लगते। इसमें इतना टाइम लगता है क्योंकि उसको भारत का झंडा पकड़ना है, उसको बोलना है मैं मिसेस इंडिया हूँ, और उसको भारत का कल्चर, डाइवर्सिटी, भारत का जो वार्मथ है, जो लव है, वो वहाँ दिखाना है। ये बहुत इजी नहीं है।
मोहिनी जी, जैसा आपने अभी ब्यूटी पेजेंट की बात की, तो मैं पूछना चाहूंगी कि अक्सर लोगों को इस चीज़ का मतलब बहुत कंफ्यूजन होता है कि मॉडल्स और ब्यूटी पेजेंट, ये दोनों चीज़ें वो एक ही में क्लब करते हैं, तो क्या दोनों चीज़ें एक ही हैं या तरीका कैसा है इन दोनों का?
तो मॉडल्स एक प्रोफेशन है अपने में, ब्यूटी पैजेंट एक कंपटीशन है अपने में।
जी।
मॉडल्स को भारत का फ्लैग पकड़ने नहीं मिलता, मॉडल्स को भारत के बारे में बोलने के लिए नहीं मिलता। मॉडल्स इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में जाके एज इंडियन कम्पीट नहीं करती। अगर आप बोलोगे कि ब्यूटी पैजेंट और ओलंपिक्स में सिमिलैरिटी है तो मैं हाँ बोलूँगी, क्योंकि ओलंपिक्स में एक इंडियन का खिलाड़ी, इंडिया का खिलाड़ी ट्रेन होता है, मेहनत करता है, खुद को कंपटीशन के लिए तैयार करता है और वहां जाके परफॉर्मेंस देता है। एग्जैक्टली सिमिलरली ब्यूटी पैजेंट में एक लड़की ट्रेन होती है, तैयार होती है, मेहनत करती है और फिर वहां पे जाके अपना परफॉर्मेंस देती है। यहाँ पर भी कॉम्पिटिटर सारे कंट्रीज के होते हैं, यहाँ पे भी कॉम्पिटिटर सारे कंट्री के होते हैं। जब वो जीत के आता है भारत में इसका नाम होता है, जब ब्यूटी पैजेंट की विनर जीत के आती है भारत में इसका भी नाम होता है। वहां पर भी उसको बुलाते हैं इंडिया परफॉर्म करने वाला, और यहाँ पर भी बोलते हैं इंडिया परफॉर्म करने वाली है।
ये सिमिलैरिटी है।
इंडियन ओशियन। Yes, yes. <laughs> मोहिनी जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि अभी मिसेज यूनिवर्स का जो पेजेंट हुआ था तो वो क्या सिर्फ वन डे का था या फिर उसके पहले कुछ सेगमेंट चलते हैं जिसमें अलग-अलग प्रकार के चीजें करनी पड़ती है, कैसा होता है ये?
ब्यूटी पैजेंट का जो सफ़र होता है, काफ़ी लड़कियों का तो बचपन से शुरू होता है जो सपना देखती है, कुछ लड़कियों का यंग एज से शुरू होता है जो फॉलो करना स्टार्ट करती हैं। किसी की जर्नी जैसे प्रियंका चोपड़ा की जर्नी हो गई या फिर आदित्य, डॉक्टर आदित्य गोवित्रिकर की जर्नी हो गई।
यस,
अब लड़कियाँ फॉलो करेंगी सरगम कौशल और जोया शेख की जर्नी, तो वो जवानी से हो जाता है। फिर एक एज के बाद पहुँचने पर जब उन्हें पता चलता है कि अब हम रेडी हैं, तब उनकी ट्रेनिंग स्टार्ट होती है, तब वो प्रिपेयर होती है, फिर वो पार्टिसिपेट करती है और वो पैजेंट जिस कंट्री में हो रहा है वहाँ पहुँचती हैं। वहाँ पहुँचने के बाद उनकी असली परफॉर्मेंस शुरू होती है, उनके इंटरव्यूज होते हैं, कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, सबके कॉन्फ्रेंस के टॉपिक अलग होते हैं। अगर हम मिसेज यूनिवर्स की बात करें तो यहाँ पे डोमेस्टिक वायलेंस कॉन्फ्रेंस हुआ था, जहाँ पर हमने डोमेस्टिक वायलेंस के अगेंस्ट आवाज़ उठाई थी और जो जोया ने काम किया है इंडिया में डोमेस्टिक वायलेंस के लिए, उसके बारे में वहाँ पर उसने अवेयरनेस क्रिएट की। उसके बाद लड़कियाँ आपस में घुलती मिलती कितना है, आपस में कितना बात करती हैं, एक दूसरे को कितना सपोर्ट करती हैं, कितना हेल्प करती हैं, अलग सिचुएशन में कितने इजीली ढल जाती हैं, ये सारी क्वालिटीज़ देखने के बाद उनका लास्ट में ग्रैंड फिनाले होता है। ग्रैंड फिनाले में उनकी ओवरऑल पर्सनालिटी देखी जाती है, क्योंकि बोलते आप बहुत अच्छा हो पर अगर आप <laughs> चलते चलते कांप गए, क्योंकि डर लगता है लड़कियों को, तो वो कॉन्फिडेंस देखा जाता है स्टेज पे और नेशनल कॉस्ट्यूम देखा जाता है और तब पता चलता है कि किसके सर पे वो क्राउन जाएगा।
कई बार हमने ये भी सुना है कि जैसे अगर हम मिसेस यूनिवर्स के लिए वहाँ पर कम्पीट करने जा रहे हैं तो कई बार हमारे रूम से लेकर तो हमारे प्लेटफॉर्म तक आने तक, मतलब स्टेज पर आने तक की सारी चीज़ों की हर छोटी-छोटी एक्टिविटीज़ पर भी जजेस का जो है वो ध्यान रहता है। क्या सही बात है ये?
हम तो बोलते हैं एज अ डायरेक्टर, मैं मेरे कंटेस्टेंट्स को बोलती हूँ कि शायद आपके रूम क्लीनर जो होंगे वो भी आपके जज हो सकते हैं और जो आपके रिसेप्शन टेबल पे बैठे हैं वो भी आपके जज हो सकते हैं।
ओके,
मैं इसके लिए बोलती हूँ ताकि गलती से भी अगर वो किसी से बदतमीजी से बात करे तो दो बार वो डर आ जाए उनके मन में कि नहीं, ये मुझे जज कर सकते हैं। ये अगर असली ज़िंदगी में लड़कियों के आ जाए तो भी बहुत अच्छी बात है, जो कि मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि वो एक पचास साल के बुढ़े इंसान से सत्तर साल के इंसान से कैसे बात कर रही है और वो दो साल के बच्चे को कैसे हैंडल कर रही है, ये सारी चीज़ें उसकी पर्सनालिटी डिस्क्राइब करती है।
जोया मैम, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि ये जो सफ़र था आपका ओवरऑल, ये कुल मिलाकर कैसा रहा और अब नेक्स्ट प्लानिंग आपकी क्या है?
मिसेस यूनिवर्स का जो जर्नी थी वो बहुत ही अच्छी थी। मैंने जैसे आपको लास्ट इंटरव्यू में भी मेरा बताया था कि ये एक सेवन डेज का एक फंक्शन होता है, एक प्रोग्राम होता है, जो हर डेलीगेट वहाँ पे जाकर अपने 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 देश को रिप्रेजेंट करता है। उसमें शॉपिंग होता है, सिटी टूर होता है, डिनर पार्टी होती है, कराओके होता है, डोमेस्टिक वायलेंस का एक फोरम होता है। उसके बाद में national costume, subtitle awarding and grand finale. तो ये सब चीज़ें ऐसे day by day day by day ऐसे सेवन डेज़ तक ऐसे आ, आ, ये चलता रहता है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा जब मैंने वहाँ पे पार्टिसिपेट किया, जब मैं लोगों से मिली। कहीं ना कहीं मेरा भी ये था कि ब्यूटी ब्यूटी पेजेंट जो है वो एक्चुअल में क्या करवाते हैं। लेकिन जब मेरी यहाँ पे जब मैम से मेरी मुलाकात हुई, मोहिनी मैम से, और जब उन्होंने मुझे बताया जोया इतनी प्रिपरेशंस करनी होगी आपको, आप इसके लिए रेडी हो? मैंने कहा हाँ। उन्होंने मुझे बोला था अपने कंफर्ट जोन से निकलकर, आपको अपने कंफर्ट जोन से निकलकर बाहर आपको ये सारे काम करने होंगे। अगर आपका मेंटर, आपका ट्रेनर अगर आपको बोल रहा है आपको ये नहीं खाना है, आपका डाइट एक्सपर्ट आपको बोल रहा है आपको ये नहीं खाना है, तो आप नहीं खा सकते, क्योंकि मैं एक ब्यूटी पेजेंट के लिए तैयारी कर रही हूँ। अगर मेरी रैंप वॉक ट्रेनर अगर मुझे बोल रही है आपको ऐसा चलना है, आपको इतना एटीट्यूड रखना है, आपको स्ट्रेट देखना है, आपको स्ट्रेट चलना है, वो भी मुझे सुनना है। स्किन ट्रीटमेंट, इन्होंने मुझे स्किन ट्रीटमेंट भी दिया, उसके बाद इन्होंने डेंटिस्ट का ट्रीटमेंट दिया, फोटोग्राफर और सारे ओवरऑल जो मतलब पूरा ग्रूमिंग होता है, तो ये मोहिनी मैम की तरफ से मुझे बहुत अच्छे से मिला। तो ये मेरी पूरी जर्नी, ओवरऑल जो जर्नी थी, ये बहुत कुछ सीखने लायक थी, बहुत कुछ मुझे इसमें सीखने को मिला। ओवरऑल मेरी पर्सनालिटी प्रॉपर डेवलप हुई। तो ये एक सीखने का ही तरीका है, ये आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जरूर सिखाता है। तो मिसेज यूनिवर्स में भी जाकर मैं बहुत कुछ सीख कर आई हूँ। और ये ओवरऑल जो जर्नी थी, आप 106 कंट्री के लड़कियों के साथ में, 106 कंट्री के पार्टिसिपेंट्स के साथ में आप कैसे बिहेव करते हो, आप कैसे बात करते हो, ये ओवरऑल पूरा ऑरा जो है वो आपको वहाँ पे सीखने को मिलता है, देखने को मिलता है, बाकी के लोगों के कल्चर को देखने को मिलता है, वो कैसे बिहेव करते हैं वो सब आपको देखने को मिलता है। तो पार्टिसिपेंट करना सबसे इंपॉर्टेंट है, जीत कर आओ या नहीं आओ वो सेकेंड पार्ट है, लेकिन आप पार्टिसिपेंट करो, पार्टिसिपेट करो और वहाँ पर जाकर कॉम्पीट करो, ये सबसे इंपॉर्टेंट है।
आगे की प्लानिंग क्या है
अच्छा, हाँ, आपने मुझे क्वेश्चन किया कि मेरी आगे की प्लानिंग क्या है। जैसे मैंने आपको बताया कि कारा फाउंडेशन मेरा सबसे बड़ा मोटो ही मेरा कारा फाउंडेशन है। मैं पहले से सोशल वर्क में बहुत इंटरेस्ट लेती हूँ। मैं जब सिंगल थी, मैं तब से ही आ, मतलब फाउंडेशन में मैं वर्क कर रही हूँ। मैं खुद का काम करती थी। अब मैंने एक फाउंडेशन स्टार्ट किया है, तो मैं चाहती हूँ मेरे एक फाउंडेशन के थ्रू लोगों को जो आ, मैंने आपको बताया था कि जैसे मैं आ, कारा फाउंडेशन के थ्रू मैं जो काम कर रही हूँ, मैं माल नरिश बच्चे, अंडर प्रिविलेज चाइल्ड, उसके बाद मैं ओल्ड एज पीपल और विडोज के लिए मैं वर्क करना चाहती हूँ। तो मैं चाहती हूँ मेरा ये काम उनके लिए, मैं उनके लिए कैसे काम दे सकूँ, मैं उनको कैसे मोटिवेट कर सकूँ। तो एज अ मिसेज यूनिवर्स बनने के बाद लोग मुझे अपनी प्रेरणा समझे और मैं उनको बहुत अच्छी सलाह दे सकूँ, उनके लिए मैं काम कर सकूँ, यही मेरा मोटो है कारा फाउंडेशन को लेकर।
मोहिनी शर्मा मैम, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि हमारे दर्शक जो आपको देख रहे हैं और हम सभी जानते हैं कि मिसेज यूनिवर्स थर्ड रनर अप तक पहुँचाने में आपका बहुत बड़ा हाथ है। तो ऐसे में हमारे इंडिया के, हमारे nagpur शहर के, हमारे पूरे विदर्भ के ऐसे बहुत से लोग हैं जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
कि मैसेज मैं यही दूँगी महिलाओं को, सभी को, कि सपने देखना ठीक है, सपने हम सब देखते हैं, पर उस सपने को सच करने के लिए कुछ कदम लेने पड़ते हैं। और अगर आपके मन में संकोच है कि अरे मैं कहाँ से, मैं कैसे, तो अपनी बाजू में या अपनी घर पे कोई छोटी सी बेटी होगी उसको देखो और जोया का बचपन याद करो। जोया भी वैसी ही थी। जोया हम हमारे पड़ोस में कैसे नॉर्मल सी लड़की रहती है, सरगम कैसी थी जो हमारे पड़ोस में या हमारी <laughs> बिल्डिंग में कोई सिंपल सी एक लड़की रहती है। जैसे आप हो, जैसी मैं हूँ, वैसी ही जोया है, वैसी ही सरगम है। और अगर जोया कर सकती है तो कोई भी कर सकता है, क्योंकि जो मेहनत लगती है, जो अंदर से आपको, आपका अंदर का जो हमें हीरा घस के निकालना है, वो हमारा काम है। आपका यही काम है कि आपको वो एक कदम लेना है अपने लिए, अपने सपनों के लिए, अपनी लड़की के लिए, अपने बेटे के लिए, जो आपको देख के बोल सके कि हाँ ये मेरी मम्मी है।
बहुत ही प्यारी बातें कही मोहिनी मैम आपने। मेघा मैम, मैं आपसे आखिरी सवाल पूछना चाहूँगी कि जैसा कि आपका भी बहुत बड़ा रोल है तो इसमें, तो ओवरऑल आपको एक्सपीरियंस जो था वो आपका कैसा रहा?
ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत शानदार रहा, बहुत कुछ सीख के भी आई हूँ। हाँ, सीखा ऐसे कि किस तरह से किस कंट्री की आ, मुझे खुशी इस बात की भी हुई थी मोहिनी दी, आ, जब एक डायरेक्टर थी जिन्होंने मोहिनी जी को बोला कि क्या आपकी आर्टिस्ट मेरा मेकअप करेंगे, वो कहाँ से थे?
रशिया की डायरेक्टर थी।
रशिया के डायरेक्टर।
क्या बात है,
तो रशिया से थी और उन्होंने कहा था मोहिनी जी को क्या आपकी आर्टिस्ट मेरा मेकअप करेंगे, और एग्रीमेंट के अनुसार मैं किसी और फेस को हाथ नहीं लगा सकती थी, पर फिर भी दो या तीन कंट्री की ऐसी थी, एक जर्मनी की थी, एक दो और कंट्री की थी, तो उन्होंने भी मोहिनी जी को बोला कि इंडिया का मेकअप, इंडियन मेकअप जो इन्होंने किया है, इन्होंने हाँ
बहुत ही खूबसूरत है।
हम्म, हम्म, उन्हें जोया का मेकअप बहुत अच्छा लग रहा था।
मारियोपोल, यूक्रेन से थी वो, मारियोपोल। हाँ,
और वो अपनी जिद पे, सॉरी मैं कंटिन्यू कर रही हूँ, वो जिद पे अड़ गई कि मेघा से ही मेकअप करवाना है,
नहीं मुझे अच्छा लग रहा था बोल।
क्या बात,
मेघा ही मेरा मेकअप करेगी, मेघा के हाथों में जादू है। और फिर मैंने बोला चलो ठीक है, अग्रीमेंट वगैरह बाजू में, इसका मेकअप कर ही देते वरना इच्छा अधूरी रह जाएगी और मेरे नाम पे बिल फटेगा।
जो विनर बनी थी मिसेज यूनिवर्स, उदमुर्तिया रशिया, उसकी वो नेशनल डायरेक्टर थे जिन्होंने इन्हें अप्रोच किया था।
हाँ हाँ हाँ।
क्या बात है, और ये तो हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि मेघा कपूर एमएसआर हमारे nagpur की है और हम लोगों के लिए 24/7 अवेलेबल है, बहुत बड़ी बात है।
यस, बहुत बड़ी बात है।
जी दोस्तों, INBCN NEWS की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आज हमारे साथ तीन ऐसे सेलिब्रिटी यहाँ पर उपस्थित हैं जिन्होंने अपनी अपनी फील्ड में महारत हासिल की है, जिनमें से एक है मोहिनी शर्मा जो कि director of Mrs India INC है, और साथ ही साथ यहाँ पर celebrity makeup artist Megha Kapoor MSR है, और इसके अलावा हमारे nagpur की शान, हमारे भारत की शान जोया सिराज शेख, मिसेज यूनिवर्स थर्ड रनर अप, artistic costume award winner, साथ ही मिसेस ब्रिलियंस अवार्ड विनर यहाँ पर उपस्थित थी। INBCN की खास मुलाकात में मेरे साथ फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।
नमस्कार।
Audio Jungle.